In Delhi.
Because it can easily
अब इस केस में क्या हुआ?
कुछ बच्चियों की किस्मत भी खराब होती है।
ये फैक्चुअल जजमेंट था क्योंकि आपका पोजीशन था।
यस और नो?
छोटा सा कोई बच्चा था वहाँ पर, उसने उसके कार को था और उसने उस कार के ऊपर।
आप मेरी बात समझ गए क्या सबके साथ मर्डर हो जाता है? क्या सारी बहुएं जला
फिर आपका
So there are so many
के मार दी जाती है?
वैल्यूज क्या?
तो अपन क्या बोलते?
assumptions, but we must.
कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। आप लोगों ने ये कहावत सुनी होगी और ये बहुत ही मोटिवेशनल लाइन है। कई सारी शख्सियतें हमारे बीच में ऐसी हुई हैं जिन्होंने इस लाइन को चरितार्थ भी किया है, सार्थक रूप से साबित भी किया है। इसी परिप्रेक्ष्य में मैं आज आपको एक ऐसी शख्सियत के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्होंने चपरासी से लेकर, जी हाँ, पीएन से लेकर का सफ़र, Chief Justice of India तक का सफ़र कितनी आसानी से आसानी से हम कह सकते हैं, लेकिन उन्होंने तो काफ़ी कठिनाइयों से उसको पूर्ण किया था। तो हम जानते हैं कि बचपन में हम सभी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट भी हैं, आप सभी लोग बैठे हैं, तो काफ़ी सारे जो फेमस हमारे कवि हुए उनकी जीवनी पढ़ा करते थे। आपके सिलेबस में हुआ करता था मुंशी प्रेमचंद की जीवनी। लेकिन हम क्योंकि अब जो है लॉ के एस्पिरेंट हैं, तो हमें कुछ ऐसे लोगों की भी जीवनी के बारे में पता होना चाहिए जो हमें मोटिवेट करें, हमें इंस्पायर करें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। उसी परिप्रेक्ष्य में मैं आज आपको मिलवाने जा रहा हूं। जी हाँ, आपको फोटो देख पा रहे होंगे, हेडिंग देख पा रहे होंगे, चपरासी से CJI तक का सफर। CJI मतलब Chief Justice of India, देश का सबसे बड़ा जज, सबसे बड़ा पद जज के तौर पे होता है Chief Justice of India. आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, एक बार प्रीलिम्स में स्टूडेंट फेल हुआ, दो बार फेल हुआ, डिमोटिवेट हो जाता है और पढ़ाई छोड़ देता है, अब तो मैं वकालत करूंगा, या बिल्कुल लॉ से ही हट जाता है, प्राइवेट जॉब ज्वाइन कर लेता है। तो ऐसे कुछ लोगों के लिए ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग और मोटिवेशनल स्टोरी है जो हम सबको बड़े ही ध्यान से सुनना और समझना चाहिए। मैं आज मैं जो है आज इनका पूरा जीवन काल बड़े ही कम शब्दों में बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से आपको बताऊंगा, जो डेफिनेटली आपको मोटिवेट करेगा। जी हाँ, सबसे पहले मैं शख्सियत से मिलवाना चाहता हूं। इनका नाम है जस्टिस SH Kapadia. जी हाँ, फुल नेम लिखते थे ये सरोश होमी Kapadia जी। जी हाँ, ये Chief Justice of India रहे हैं भारत के। ये तथ्य तो सभी जानते हैं, जब भी हम प्रीवियस चीफ जस्टिस की लिस्ट देखते हैं तब ये चीफ जस्टिस की लिस्ट में हम सब जानते हैं, लेकिन ये चीफ जस्टिस किस लेवल से उठकर गए ये शायद ही कुछ लोग हैं, बहुत कम लोग हैं जो जानते हैं। आज हम इनकी जीवनी को पढ़ेंगे। इसके लिए मैंने कुछ की पॉइंट्स आपके लिए बनाए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो इनका पूरा जीवन काल आपको समझाने की कोशिश करेंगे बहुत ही कम शब्दों में। जी हाँ, इनका नाम था justice Sarosh Homi Kapadia, SH Kapadia के नाम से हम इनको जानते हैं। जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आप लोगों ने कई बार देखा होगा, जनरल नॉलेज का कई बार क्वेश्चन बना है, खास करके जुडिशरी वाले एग्जाम में जनरल नॉलेज जहां पर आता है कई बार पूछा गया है कि स्वतंत्र भारत में जन्मे पहले Chief Justice of India कौन है। तो हमको पता है 15 अगस्त 1947 को हम स्वतंत्र हुए थे, दो महीने बाद ही 29 सितंबर 1947 को इनका जन्म हुआ था। तो पहले Chief Justice of India हैं जो कि स्वतंत्र भारत में जन्मे थे।
उसके बाद में बहुत महत्वपूर्ण इंटरेस्टिंग फैक्ट है इनके बारे में आप देखिए। इनकी याद मुझे इसीलिए आई क्योंकि आज है 24 सितंबर और 19 सितंबर को इस महान शख्सियत का जन्म दिवस आने वाला है। जी हाँ, अब इनके बारे में आपको बता दूं, इनके पिता जो है सूरत के अनाथालय में पले बड़े। इनकी कठिनाइयों का लेवल आप यहीं से समझिए। इनके जो पिताजी भी थे वो अनाथ थे, वो एक अनाथालय में पले बड़े थे, उनको पालने वाला कोई नहीं था। किसी अनाथ आश्रम में रह के जैसे तैसे उन्होंने अपनी पढ़ाई की। फिर उसके बाद में वो पढ़ गए तो उन्होंने रक्षा विभाग में मात्र एक क्लर्क की नौकरी की। हाँ, क्लर्क के तौर पर उन्होंने अपना जीवन शुरू किया। उस इनकी माताजी जो मात एक गृहिणी थी, हाउस वाइफ हम जिनको बोलते हैं। फिर इसके बाद एक व्यापारी हुआ करते थे जिनका नाम था बैराम जी जीजी भाई। यहाँ पर इन्होंने उन्होंने लगा कि भाई मुझे अपने पिताजी की, क्योंकि क्लर्क की कोई तनख्वाह बहुत ज़्यादा नहीं होती, आज भी उतनी नहीं होती, तो उस समय तो कितनी कम हुआ करती होगी आप अनुमान लगा सकते हैं। तब इन्होंने सोचा कि क्यों ना मुझे अपने फादर का हाथ बटाना चाहिए, मुझे उनकी आर्थिक रूप से कुछ मदद करनी चाहिए। तो उन्होंने एक व्यापारी थे, काफ़ी फेमस, काफ़ी बड़े व्यापारी थे, जमींदार भी थे, बहुत सारी जमीनों के मालिक हुआ करते थे। इनका नाम था बैराम जी जीजी भाई। यहाँ पर इन्होंने चपरासी की फोर्थ क्लास एम्प्लॉय की जॉब को ज्वाइन कर लिया। यहीं से इनका करियर की शुरुआत होती, जहां पर इन्हें शुरुआत करी मात्र एक चपरासी से। लोग आजकल कहते हैं चपरासी की नौकरी नहीं करेंगे, बड़ी हीन भावना से देखते हैं, लेकिन क्या कभी किसी ने सोचा होगा कि चपरासी बनने वाला व्यक्ति भी Chief Justice of India बन सकता है? तब हमें इनकी स्टोरी जरूर पढ़ना चाहिए। इसके बाद में इन्होंने क्या किया, इसके बाद में इन्होंने एक लॉ, एक्चुअली जो बैराम जी जीजी भाई जो थे, इनके केसेस बहुत सारे डिस्प्यूट होते रहते थे, क्योंकि ये बहुत बड़े व्यापारी थे, काफी जमीनों के मालिक थे, तो इनके केसेस एक लॉ फर्म देखा करती थी। तो क्लास फोर्थ एम्प्लॉय के तौर पे इनका जो काम था Kapadia जी का, वो सिर्फ इतना था कि फाइल्स ले जाके जो भी एडवोकेट्स थे वकीलों को देते थे। तो वहां पर ये किसी एडवोकेट के संपर्क में आए और उन्होंने इनकी प्रतिभा को पहचाना और उन्होंने कहा कि हमें ऐसा लगता है कि आपको लॉ की पढ़ाई करनी चाहिए और आप इस डिपार्टमेंट को बहुत कुछ अच्छा दे सकते हैं। तब फिर उन्होंने अपनी नौकरी के दौरान ही अपनी नौकरी के दौरान ही एलएलबी की लॉ की पढ़ाई की शुरू कर दी। फिर उसी फर्म में जहां पर वो जाते थे वहां पर उन्होंने लॉ क्लर्क की, अब थोड़ा सा प्रमोट हुए, चपरासी से अब बन गए लॉ क्लर्क। इसी ड्यूरेशन में एलएलबी का फॉर्म डाल दिया, एलएलबी चलती रही। एलएलबी के साथ में उन्होंने पढ़ाई शुरू कर दी लॉ की, क्योंकि फर्म से तो जुड़े हुए थे, वहीं पर क्लर्क थे और साथ ही साथ पढ़ भी रहे थे। फिर वो दिन आया जो महत्वपूर्ण जो डेट्स हैं इनके जीवन से रिलेटेड, जो एक तरीके से मील का पत्थर साबित हुई इनके जीवन में, वो भी मैंने आपके लिए वहां पर लिखी है। 23 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को सबसे पहले ये बॉम्बे हाई कोर्ट के जज बने। एलएलबी करने के बाद में इन्होंने वकालत करना शुरू कर दिया। ये सामान्यतः जो भूमि से रिलेटेड जो रेवेन्यू से रिलेटेड केस थे, जमीन जायदाद के मामले थे, उनमें ये वकालत करने लगे। धीरे धीरे बहुत बड़े वकील बन गए, सीनियर एडवोकेट बन गए। सीनियर एडवोकेट को डायरेक्टली आपको पता है हाई कोर्ट जज, Supreme Court जज बनाया जा सकता है, ऐसा हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी पढ़ते हैं, बशर्ते उनका नाम जो है हमारा कॉलेजियम ने रिकमेंड किया हो। तो क्योंकि ये बहुत ही बड़े वकील बन गए थे, इनका नाम रिकमेंड हुआ और ये हाई कोर्ट जज उन्नीस सौ तिरानवे में बन गए। फिर उसके बाद 10 साल बाद 5 अगस्त 2023 को इनको उत्तराखंड का चीफ जस्टिस बना दिया गया। आप जानते हैं chief justice particular high court का भी होता है और Chief Justice of India भी होता है। तो अभी सिर्फ एक राज्य के चीफ जस्टिस बने, लेकिन इनका सफर अभी शुरू हुआ था, अभी तो इनको बहुत बड़ी उड़ान भरनी थी। फिर यहां से आगे ये 18 सितंबर को, 18 सितंबर 2023 को एससी के जज बने। जी हाँ, Supreme Court के जज बन गए ये 18 सितंबर 2023, 2003 में। उसके बाद ये जो डेट है, ये डेट इनके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। 12 मई 2010 को ये Chief Justice of India बने। सोचिए आप, एक चपरासी से शुरुआत करने वाला व्यक्ति Chief Justice of India तक जा सकता है। इससे बड़ा मोटिवेशन हम जुडिशरी एस्पिरेंट्स के लिए मुझे नहीं लगता कि कुछ भी हो सकता है। तो कभी भी हार नहीं माननी है किसी भी पॉइंट पे। कहते हैं ना कि करिश्मा कभी भी हो सकते हैं, कभी भी कुछ भी हो सकता है। 4 जनवरी 2016 को फाइनली इनका निधन हो गया। तो इनका जीवन काल से लेकर अंतिम यात्रा तक की पूरी कहानी मैंने आपको सुनाई। ये ये स्टोरी आपको डेफिनेटली मोटिवेट करेगी और आपके अंदर एक उत्साह भरेगी कि कहीं भी किसी भी स्तर पर किसी भी तबके से हम बिलोंग करते हो, कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो आपके जज बनने में आड़े आ सकता है। जब भी आपको लगे कि मेरे पास संसाधनों का अभाव है, मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, तब इस स्टोरी को एक बार जब आप सुन लेंगे तो आपके अंदर एक उत्साह, एक स्फूर्ति आ जाएगी और आपको लक्ष्य को प्राप्त करने में सहायक होगी। आज के लिए यही जानकारी मैं देना चाहता था। अगर इंफॉर्मेशन अच्छी लगती है इसको लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लोग इससे मोटिवेट हों और इस महान शख्सियत की जो इतनी फेमस ये कहानी है वो कहीं पन्नों में दबके ना रह जाए, सबकी नॉलेज में आना चाहिए। Thank you so much, have a nice day.